आज Weekendtadka में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ मैंगो कस्टर्ड की रेसिपी। कस्टर्ड तो आप सब खाते ही होंगे, तो क्या आपने कभी गर्मियों में Mango Custard ट्राई किया है? अगर नहीं किया तो ये मैंगो कस्टर्ड की रेसिपी आप सबके लिए है, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इजी है। खाने में तो इतनी अच्छी लगती है कि सब आपके फ़ैन हो जाएँगे। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. सबसे पहले पैन में थोड़ा सा हम पानी डाल लेंगे और उसके बाद हम हाफ के जी दूध डालेंगे और दूध को बिल्कुल स्लो गैस फ्लेम पर रख देंगे। इतनी देर बचे हुए थोड़े से दूध में हम कस्टर्ड पाउडर यूज़ कर लेंगे। तो ये मैंने वनीला फ्लेवर यूज़ किया है। इसमें मैं two and half spoon custard powder डालूँगी मिल्क में ही और अच्छे से इसको मिक्सअप कर लूँगी। तो ये टोटल जो कस्टर्ड पाउडर हमने यूज़ किया है वो टू एंड हाफ स्पून है और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे और, अ, अच्छे से हम इसको हिलाते रहेंगे सिर्फ वन मिनट के लिए और उसके बाद इसको सेपरेटली रख देंगे थोड़ी देर के लिए, जब तक कि जो दूध है उसमें अच्छे से उबाला आना स्टार्ट ना हो जाए। तो दूध हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। साथ के साथ थोड़ा-थोड़ा देर में हम इसको हिलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं कि जो दूध है वो अच्छे से गर्म हो चुका है और अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। तो मीठा आप सब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। मैंने इसमें फाइव स्पून चीनी डाली है और चीनी को भी अच्छे से दूध में हम मिक्सअप होने देंगे टू टू थ्री मिनट्स के लिए। गैस का फ्लेम हम अभी भी धीरे ही रखेंगे ताकि जो दूध है वो अच्छे से बॉइल्ड हो जाए और अच्छे से कड़ना स्टार्ट हो जाए। उसके बाद ही हम जो, जो कस्टर्ड हमने मिक्सअप करके रखा है वो तब डालेंगे, जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी दूध के साथ, और उसके बाद ही हम कस्टर्ड मिल्क डालेंगे। तो ये परफेक्टली रेडी हो चुका है इस टाइम पर और आप देख सकते हैं कि जो, अ, चीनी है वो भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो इस टाइम पर दूध में उबाला आना स्टार्ट हो गया है। इस टाइम पर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और उसके बाद हम फटाफट से कस्टर्ड पाउडर वाला मिल्क डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्सअप कर लेंगे, क्योंकि जैसे ही हम डालेंगे ना तो, तो गांठें बननी स्टार्ट हो जाती हैं। तो फटाफट से डालते सारी हम इसको हिलाना शुरू कर देंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े, कोई भी गांठें ना पड़े और ये जो कस्टर्ड पाउडर है वो दूध के साथ अच्छे से मिक्सअप हो जाए। तो गैस का फ्लेम अब हम लो कर देंगे और पाँच मिनट तक हम इसको अच्छे से गैस पर ही रहने देंगे और ताकि जो कस्टर्ड पाउडर है वो अच्छे से दूध के साथ मिक्सअप हो जाए। आप देखेंगे कि जैसे ही आप कस्टर्ड पाउडर वाला मिल्क इसमें डालेंगे ना तो दूध में थोड़ी थिकनेस आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो उसके लिए हम गैस का फ्लेम लो करके रख देंगे। इतनी देर हम मैंगो को काट लेंगे और मैंगो को हमने अच्छे से वॉश करने के बाद इसकी हमने स्लाइसेस कट कर ली हैं और मैंगो को हमने स्पून की हेल्प से इसके मिक्सी जार में डाल दिया है ताकि क्योंकि हमने इसे पीसना है। और थोड़े से हम मैंगो के चंक्स ऐसे ही निकाल लेंगे एक बॉल में, क्योंकि जब हम कस्टर्ड में हम मैंगो का मिक्सचर डालेंगे तो उसमें जब हम बॉल में शिफ्ट करके इसको सर्व करेंगे तो ये जो चंक्स होते हैं ना मैंगो के, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो उस टाइम पर सर्विंग के टाइम ये बहुत ही आपको हेल्पफुल रहेंगे। और ये रीज़न है कि बच्चों को और बड़ों को जब ये मैंगो चंक्स मुँह में आते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है और तभी ये जो मैंगो कस्टर्ड है बहुत ही फेवरेट है बच्चों का भी और बड़ों का भी। तो अब हमने सारे मैंगोज़ को अच्छे से छील लिया है और उसके बाद हमने इसका मिक्सचर रेडी कर लिया है। मिक्सी में ग्राइंड करने के बाद अब हम इसको एक बॉल में शिफ्ट कर लेंगे। तो ये जो मैंगो का हमारा मिक्सचर है वो परफेक्टली रेडी हो चुका है और उधर दूध भी अच्छे से कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद स्लो गैस फ्लेम पर पक रहा है और इधर जो ड्राई फ्रूट्स मैंने डाले हैं उनको मैं अच्छे से पीस लूँगी क्योंकि ड्राई फ्रूट्स के बिना ना कोई भी डेजर्ट अधूरा है। तो अब मैंने गैस को बंद कर दिया था बीच में और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्सचर में मिक्सअप कर लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दिया था और उसके बाद ही हमने इसे डाला है और फिर उसके बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको सर्व करेंगे। तो है ना कितना सिंपल और कितनी इजी रेसिपी। अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ। सर्व करने के लिए मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें छोटा सा और उसमें मैं ये कस्टर्ड डाल रही हूँ और ऊपर से मैं ये थोड़े से मैंगो के चंक्स डालूँगी, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालूँगी और ठंडा ठंडा ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं कि मैंगो के चंक्स कितने अच्छे और दिखने में भी ये कस्टर्ड बहुत ही अच्छा लग रहा है। थोड़े से ऊपर से ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी के साथ हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे ताकि जितना ये खाने में टेस्टी है उतना ये दिखने में भी टेस्टी अच्छा लगे। तो हमारे ये ठंडा ठंडा गर्मियों का स्पेशल डेजर्ट मैंगो कस्टर्ड बनकर रेडी है। तो आप सब कब बना रहे हैं ये रेसिपीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. गर्मियों में जब भी कोई गेस्ट आए तो उनके लिए आप ये स्पेशल मैंगो कस्टर्ड ज़रूर बताना और बनाना भी। Thanks for watching my video friend.